एकमात्र भगवान जिन पर कृपा करते हैं, वही जान पाते हैं जो ये भगवान है, पूर्ण ब्रह्म सनातन भगवान। तो हमारे आचार्यों जो रूप सनातन आदि जो राधा रानी के नित्य पार्षद, राधा रानी के नित्य सहचरी, प्राण सखी, राधा स्नेहादिका, हम लोग इस विषय आलोचना किए हैं सखी प्रकरण में। यह है राधा रानी के प्राण सखी, प्राण समप्रिय। राधा रानी इतने प्यार करते हैं। ये जो लीला है ना, जैसे हम लोग उनको साधना के जो प्राण केंद्र है वो क्या है? नहीं, राधा रानी की सुख संपादन ही हमारे साधन के अखिल चेष्टा। हमारे साधन के तात्पर्य क्या है? हम साधना क्यों करते हैं? हम क्या चाहते हैं? हमारे साध्य वस्तु क्या है? हमारे साध्य वस्तु है प्रेम। और वो प्रेम किस लिए? ना राधा रानी की प्रीति संपादन, राधा रानी की सुख संपादन ही अखिल चेष्टा। ये विशेषता है मंजरी स्वरूप उपासना में, राधा रानी की प्रीति संपादन। और जितना साधन पद्धति है अनंत कोटि ब्रह्मांड में, सब उद्देश्य है जो संसार चक्र से मुक्त होना और ज्यादा से ज्यादा भगवत स्वरूप ज्ञान उपलब्धि करना, लीला में प्रवेश करना, और सच्चिदानंद समुद्र में निमग्न हो जाना। लेकिन ऐसे साधन पद्धति जो अपना सुख अनुसंधान के किंचित मात्र चेष्टा नहीं, अपने सुख की कोई इच्छा भी नहीं, चाहते भी नहीं है। माने राधा रानी इतने प्रिय है, मैं राधा रानी को कैसे सुखी करूं? अखिल चेष्टा, हर समय चेष्टा रहती है जो किस तरह कैसे मैं थोड़ा सा सेवा मिल जाए, तो इस सेवा के द्वारा हम राधा रानी को सुख संपादन करेंगे, अपने सुख इच्छा नहीं। दूसरा दूसरा जो माधुर्य उपासना पद्धति में है वो भी माधुर्य है, लेकिन उनको क्या है, प्रार्थना करते हैं, हे राधा रानी कब तुम जुगल विलास विलसित अवस्था में निकुंज भवन में तुम विहार करोगे, हम रंध्र प्रदेश से तुम्हारे जुगल वो माधुर्य आस्वादन करके हम दिव्य आनंद सिंधु में निमग्न हो जाएंगे। ये ऐसे प्रार्थना है माधुर्य, लेकिन उसमें अपना सुख चाह, हम ऐसे आनंद सिंधु में डूब जाएंगे, हम ऐसे विलसित अवस्था में देख करके दिव्य आनंद भाव प्राप्त कर ऐसे। लेकिन ये मंजरी भाव उपासना पद्धति इससे हट करके ऐसे नहीं है। ये विलाप कुसुमांजलि देखना, विलाप कुसुमांजलि, उसमें हमारे दास गोस्वामी विरचित जो विलाप कुसुमांजलि देखना, ये प्रार्थना अलग। क्या प्रार्थना करते हैं? जो मैं तुम्हारे कब शौचागार को इस तरह से शोधन करके अपने केश के द्वारा सम्मार्जित करके हम तुमको सुख संपादन करेंगे, तुमको सुख संपादन करेंगे, हमको सुख मिलेगी ये नहीं। ऐसे हर चेष्टा तुमको कैसे हम सुखी करेंगे, ऐसे सुखी करेंगे, ये ये प्रार्थना देखो, विलाप कुसुमांजलि देखो, विशेषता मंजरी उपासना। कभी भूल से भी राधा रानी शायित अवस्था में है, मंजरी पंखा लेकर के राधा रानी को पंखा कर रहे हैं और राधा रानी की वो रूप मधुरिमा देख करके ऐसे विकार दशा प्राप्त होके हाथ से पंखा गिर गई और गिर जाने से राधा रानी ऐसे देखे मंजूरी की तरफ। फिर राधा रानी आंख मूंद के फिर सो गई और वो फुट के रोने लगी, जैसे छाती फट रहा है। क्यों? इसलिए कि मैं राधा रानी के सुख संपादन के लिए मैं ऐसे पंखा कर रही हूं और अपने आनंद में विभावित तो होकर के हम हमसे पंखा गिर गई, हम सुख में राधा रानी की सेवा में बाधा आ गई। ऐसा आनंद को धिक्कार है, ऐसा आनंद हमको क्यों आया? आनंद को धिक्कार दे रहे हैं, ऐसा आनंद तो हमको नहीं चाहिए, ऐसा आनंद। हाँ? अपनी सुख इच्छा की किंचित मात्र अनुसंधान नहीं, ये बड़ी विशेषता है। ये चमत्कृति, ये भजन चमत्कृति है एकमात्र हमारे ये मंजरी उपासना पद्धति राधा स्नेहादि का प्राण सखी, इसलिए प्राण सखी। अच्छा आप कहिए, वहां तो नित्य धाम जुगल किशोर विराजमान है, वहां जोगमाया कृत लीला इस रचना करते हैं। और ठंडी गर्मी राधा रानी दोनों निकुंज भवन में आए हैं और पसीना से लथपथ हो रहे हैं।
और मंजरी पंखा लेकर के, चामर लेकर के, चामर भजन। अच्छा ये कहिए ना, क्या गर्मी तो कोई अच्छा लगता है? है? कोई चाहता है गर्मी के समय बहुत गर्मी हो जाए? तो प्रकृति ऐसे विरूप प्रकृति क्यों? वहां तो दिव्य लीला है, वहां विरूप प्रकृति के विरूप अवस्था, माने गर्मी मौसम, ठंडी मौसम, है? कब कभी लगा कि ठंडी है, है? देखिए चिर बसंत जहां है, ठंडी नहीं गर्मी नहीं, वहां पंखा का कोई आवश्यकता नहीं, वहां कंबल का कोई आवश्यकता नहीं है। वहां जो अग्नि प्रज्वलन करके जो अग्नि तापते, इसका जो सुख है ठंडी मौसम में वो आनंद मिलता है, दूसरा मौसम में वो आनंद मिलना संभव नहीं। आपके सामने अग्नि प्रज्वलन करके धर दिया जाए तो आपने बैठ के वो आनंद मिलेगा? है? ठंडी गर्मी मौसम में जब घर भाग तो कलेबार होकर के जब आते हैं, उसमें जब पंखा के हवा कितना मधुर लगता है ना, है? ये क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा प्रकृति की विरोध विरोध अवस्था क्यों? बोले ऐसा नहीं है। जैसे हम राधारानी के सुख संपादन ही हमारे अखिल चेष्टा, हमारे साधना के प्राण केंद्र है। मैं राधारानी को कैसे सुख दे सकती हूँ, है ना? राधा ये सुन लीजिए, एक नई संदेश शायद कोई देता है कि नहीं पता नहीं हमको, एक नई संदेश। जैसे हम राधारानी के सुख संपादन के लिए हम कोशिश करते हैं, हमारे अखिल चेष्टा, राधारानी की भी ऐसे ही अखिल चेष्टा है, हमारे सखी, प्रिय सखी, प्राण सखी, उसको मैं कैसे सुख प्रदान करूं। राधारानी की हर समय चेष्टा रहती उसको सुख देना है हमारे मंजरी को। जैसे राधारानी हमारे प्राण सम प्राणाधिक, ऐसे मंजरी भी राधारानी के प्राणाधिक। इसीलिए जैसे मान लीजिए जुगल किशोर दोनों आए हैं निकुंज भवन में, है? रत्न सिंहासन में विराजमाना है। अब सब सखियां सब विराजमाना है, है? जो प्रधान सखियां, अष्ट सखियां, ललिता, अभिषेका, चित्र, इंदुलेखा, चंपकलता, रंगदेवी, तुंग विद्या, सुदेवी, प्रिय नर्म सखी आदि। और उनसे छोटा है, छोटी है ये मंजरी, रूप मंजरी, रति मंजरी आदि। आप ये मंजरी सोच रही है अब मैं कैसे राधा रानी के सुख संपादन करूं, हमारे लिए क्या सेवा है ना।
तो उनको सुख देने के लिए आप ये प्रकृति को, प्रकृति स्वीकार कर लेते हैं। गर्मी मौसम आ गई, अब पंखा, अब मंजरी पंखा कर रही, उनको सुख देने के लिए। अगर मान लीजिए हमारे गर्मी नहीं तो पंखा करने का सेवा कोई प्रयोजनीयता ही है नहीं, तो उनको तो सेवा देनी है ना, है? गर्मी मौसम आ गई ऐसे। परस्पर ये प्रकृति भी जो भी है ये सब सहयोगी है, सेवा उपकरण है, सेवा उपकरण है सब। हैं? फिर एक सखी सोच रही है, उनको तो पंखा कर रही है, मेरे लिए क्या सेवा। और वहां ऐसे नहीं, भाषा से नहीं, शब्द का अनुप्रवेश नहीं हुआ। राधा रानी नजर देती है, वो समझ जाती है जो राधा रानी ये चाहती है। ए, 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 भीतर में आवाज हो जाता है, जान जाते हैं। राधा रानी ऐसे कोई सखी के प्रति ऐसे देखती है, वो बहुत आकांक्षा करके बैठी है कि हमको कुछ सेवा मिले। हाँ, समझ गई है राधा रानी को बहुत प्यास लग गई। हाँ, हाँ, सुवर्ण ग्लास में शीतल पानी लेकर के आए हैं, है ना, राधा रानी को पिला रहे हैं। आह, एकदम शीतल। बोलिए, प्यास नहीं लगता है तो पानी का क्या आनंद, पानी पीने का कोई आनंद है। बहुत प्यास लग गया उस समय पानी पीने का जो आनंद है, अब प्यास नहीं आपको पानी दिया जाए तो वो पीने से आपको आनंद थोड़ी होगा। भूख नहीं है तो खाने का आनंद थोड़ी है, है ना। आपने हाथ से, वहां ऐसे सेवा नहीं, वहां आपने हाथ से राधा रानी को पानी पिलाती है, जुगल किशोर को पानी, इस सेवा देने के लिए प्यास लग गया। प्यास क्यों? सेवा देने के लिए। फिर और की सो, सोचते हैं भाई अब ये तो इसको सेवा मिल गई, हमको क्या सेवा। राधा रानी जान गई है, देखती है ऐसे टेढ़ी नजर से, ऐसे ऐसे तो आकर्ण नेत्र तो, और ऐसे मीठी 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 वहाँ आँख की छटा एक बार किसी बार पड़ जाए किसी नजर में, हैं, तो अखंड अनंत आनंद सिंधु जैसे उसको मिल गया है, ऐसे एक नजर की छटा प्राप्त करके ऐसे अमृत दृष्टि है, अमृत छटा, एक नजर, एक नजर के थोड़ा सा किसी के प्रति अगर हो जाए, हैं, हैं, ऐसे है। हाँ, समझ गई है और सखी जाके सुवर्ण कटोरा में कुछ भोजन सामग्री अपने मन पसंदीदी लेकर के राधा रानी कह रही है हमको भूख लगे कुछ खिला दो। ऐसा है वहां सेवा। हाँ, ये सेवा जो है सेवा उपकरण, जैसे शांत दास्य सख्य वात्सल्य मधुर पंचविध उपासना पद्धति, शांत भाव जो है यह है वैकुंठ में। यहाँ भगवान कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम भगवान विभु हैं, भगवान सर्वज्ञ है, भगवान मुग्ध नहीं है, भगवान का भूख प्यास होता नहीं, क्यों भगवान है ना, उनके निद्रा नहीं, भूख नहीं, प्यास नहीं, है? ये सब विकार जो है ये शरीर धर्मी मनुष्य के लिए विकार है। चित जगत में ये विकार होता नहीं है, ये विकार है नहीं, भगवान में ये विकार होता नहीं है। तो वहाँ ये भाव शांत भाव, वहाँ कुछ भगवान का भूख नहीं, प्यास नहीं, कोई सेवा नहीं, कुछ नहीं, बस भगवान को दर्शन करते हैं, स्तव स्तुति करते हैं वहाँ, जोगिंद्र मुनिंद्र आदि चतुर्सन आदि हैं, सब वहाँ दर्शन करते, बस उसी में तृप्ति है, शांत। यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ भगवान का भूख है, प्यास है, सब निद्रा है, हैं। एक दिन राधा रानी निकुंज भवन से ले गए मंजरी लेकर के शयनागार में, प्रभात हुई नहीं, शयनागार में लेकर के शयन कराए हैं, कड़ा करके उनके चरण संभवन कर रही है मंजरी, कोमल चरण का अपने जांग पर उठा कर, ऐसे नहीं राधा रानी सोई है ना, चरण कमल को अपने जांग के ऊपर रख करके, और राधा रानी की इच्छा हुई जो हमारे मंजरी को कुछ हम उपहार देंगे। अब मंजरी का निद्रा आ रही है, फिर दवारी दवारी, फिर <laughs> फिर दवारी दवारी, राधा रानी देख रही है, ए चल इधर सो जा, यहाँ सो जा, अपने बगल में सुला दिया मंजरी को, अपने बगल में, एकदम बगल में, एक ही ये पर बालिश के ऊपर सुला दिया, सुला करके पकड़ लिया, झपट लिया, सो जा, चल सो जा थोड़ा सा। और वो तो मंजरी तो सोए नहीं। अब राधा रानी निद्रित निद्रा आ गई, निद्रित अवस्था में वो मंजरी को कृष्ण भ्रमित होकर के ऐसे ही अंग संचालन कर रही कर रही हैं राधा रानी, अंग संचालन आदि, हस्त प्रसारण आदि, पद संचालन आदि, जो कृष्ण सो करके, वो तो कृष्ण प्रेममयी, वो तो कृष्ण छोड़ के कुछ जानते ही नहीं और कुछ है ही नहीं है। कृष्ण प्रेम से वो बनी हुई वो राधा रानी है। देवी कृष्णमयी राधिका परदेवता सर्वलक्ष्मीमयी सर्वकांति सन्मोहिनी परा, कृष्णमयी देवी है ना। तो आप कृष्ण भ्रम से मैंने सो गए हैं ना, तो ऐसे कृष्ण जान करके जैसे व्यवहार ऐसे ही हस्तपदादि संचलन आदि, बाहु संचलन, बाहु पृष्ठन आदि, और ये आनंद जो है ये दिव्य है, ये भौतिक विषय नहीं है ये। क्यों भौतिक विषय जो मिलन धर्मी प्रक्रिया है ये शरीर धर्मी है, आत्मा से इसका कोई संबंध नहीं है।
कोई अगर भ्रम से भी ऐसा ना सोचे कि ये मनुष्यचित व्यवहार, ऐसा नहीं है। वहाँ देह देही अलग नहीं है, एक ही है। हैं, हमारे देह अलग, देही अलग। हम लोग जो सुख प्राप्त करते हैं, भौतिक सुख, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, ये देह संबंधी है। और देह में आत्मा के तदात्मता के कारण, देह में आत्मबुद्धि के कारण शरीर के द्वारा हम वो सुख के किंचित आभास प्राप्त करते हैं। बस ये जड़ीय सुख है, चित विषयक सुख नहीं है। लेकिन वहाँ ऐसा कोई स्वप्न में भी कल्पना ना करें, जो ये जो दिव्य लीला जगत में जो मिलन है जुगल किशोर, ये ऐसा नहीं है। कैसा है? वो अचिंत अगम्य इंद्रातीत गुणातीत लोकातीत मायातीत अनुभव कृपा साध्य। वो उस स्थिति में जो पहुंचते हैं तो जाकर के राधा रानी की कृपा से वो अनुभव कर सकते हैं। लेकिन प्राकृत साम्य के कारण हम लोग उसके साथ थोड़ा तुलना करते हैं। जब बोलते हैं तो जैसे प्राकृत, वास्तव वो है नहीं, वो चिन्मय है, दिव्य है, ये माया है, अज्ञान है, ये बंधन है, वो मुक्ति है, ये अंधकार है, वो रोशनी है, यह दुख है, वह आनंद है, यह बंधन है, वह मुक्ति है। दोनों विपरीत धर्मी, इससे उसका कोई तुलना हो ही नहीं सकता है। ऐसे तो दिव्य जगत का। तो राधा कृष्ण जुगल मिलन के जो अनुभूति, दिव्य जगत के जो राधा रानी की जो अनुभव अनुभूति है, उसको मंदिर का आस्वादन करा रहा है। देखो पुरस्कार है ना। तो यह है मंजरी उपासना पद्धति है ना, जो कि महाप्रभु के अवदान, ये अवदान, ये महाप्रभु एकमात्र ये वस्तु, ये मंजरी उपासना पद्धति अनर्पित चरिंग चिरात करुणा अवतीर्ण कलौ समर्पयत उन्नत उज्ज्वल रसांश भक्ति श्रियम। करुणा अवतीर्ण कलौ, कलयुग में करुणा करके अवतीर्ण हुए हैं। क्या करुणा नहीं, ये वस्तु जो कभी अनर्पित, कभी कोई युग में ये अर्पित हुए नहीं, ये वस्तु समर्पयत, समर्पण करने के लिए क्या उज्ज्वल श्रियंग, उज्ज्वल उन्नत रस, उज्ज्वल जो उज्ज्वल उन्नत रस, वो वस्तु वो क्या है? ये मंजरी भाव उपासना पद्धति भावोल्लासरति, इसको कहते हैं भावोल्लासरति। राधा रानी की भाव से उल्लसित रति है, इसलिए इसको कहते हैं भावोल्लासरति। एक साधारण सामंजस्य समर्थरति त्रिविध, सामर्थ्य के अंदर संभोगेच्छामयी, तद्भावेच्छामयी, तद्भावेच्छा मयी भाव के अंदर यह भावोल्लासरति है, यह मंजरी उपासना पद्धति। ये रसशास्त्र का ये जिस विषय हम लोग आलोचना कर चुके हैं, अभी पुनरावृत्ति नहीं करेंगे।
तो ये जो रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी आदि जो हमारे षड गोस्वामी, ये है नित्य सखी, माने प्राण सखी है। ये अष्ट गोस्वामी, अष्ट प्रधान मंजरी, रूप मंजरी, रति मंजरी, विलास मंजरी, कस्तूरी मंजरी, मंजुलाली मंजरी, रस मंजरी, गुण मंजरी, लवंग मंजरी, ये अष्ट प्रधान मंजरी। रूप, सनातन, भट्ट रघुनाथ, श्रीजीव, गोपाल भट्ट, दास रघुनाथ, लोकनाथ गोस्वामी, कृष्णदास कविराज गोस्वामी, अष्ट गोस्वामी। तो हम लोग सनातन गोस्वामी का जीवन चरित्र संबंध में आलोचना करने में व्रती हुए हैं। आप उनके पावन जीवन चरित्र सिर्फ ग्रंथ प्रणयन नहीं, आचरण करके भी साधन जीवन में कैसे आचरण के द्वारा, कैसे त्याग तितिक्षा के द्वारा, कैसे निर्लिप्तता, निष्पृहता, उदासीनता को माध्यम करके किस तरह से हम भक्ति मार्ग में आगे बढ़ सकते हैं, ये आचरण करके, प्रदर्शन करके हमारी शिक्षा के लिए आए हैं, महाप्रभु के साथ आए हैं। तो सनातन गोस्वामी हम लोग रूप गोस्वामी पाद के जीवन चरित्र हम लोग आलोचना कर चुके हैं। अभी सनातन गोस्वामी की जीवन चरित्र संबंध में आलोचना कर रहे हैं। तो ये हुसैन शाह उस समय बांग्ला बिहार उड़ीसा के महान अधिपति था। हुसैन शाह उनके प्रधानमंत्री थे ये सनातन गोस्वामी। इनका नाम दिए थे वही हुसैन शाह ने शकर मल्लिक, ऐसे नाम भी दिए थे। तो वो सब छोड़ छाड़ के तीव्र वैराग्य लेकर के महाप्रभु सान्निध्य प्राप्त करके उनके भीतर वो सुप्त अपना स्वरूप वो जागृति होने के कारण सब परित्याग करके, तृणवत परित्याग करके चले आए हैं। आकर के काशीपुरी में आकर के महाप्रभु के सान्निध्य में रह करके दस दिन उनके सान्निध्य में रह करके शास्त्र संबंध में धारणा पूर्ण ज्ञान प्राप्त करके महाप्रभु की कृपा अवलंबन करके चले आए हैं वृंदावन में। वृंदावन में ऐसे सोचे वहां तो कोई है नहीं, जंगल था। हाँ, तो सोचे हैं भाई हमारे छोटे भाई रूप तो आ गए हैं वृंदावन में, दोनों भाई मिल करके हमारे प्राण प्रिय भाई, एकदम प्राण जैसे प्यारा वो भाई रूप गोस्वामी, दोनों भाई मिल करके रहेंगे। उपासना क्या करेंगे? उपासना का प्राण केंद्र तो महाप्रभु, वो तो राधा कृष्ण जुगल तनु मिलित तनु, तो जिस जुगल उपासना करेंगे वो तो जगन्नाथपुरी में है, यहाँ हम किसका उपासना करेंगे? महाप्रभु में एक निष्ठा है ना, तो ऐसे भावना। खैर ऐसा नहीं, वो तो सर्वत्र विराजमान है, वृंदावन है, वृंदावनं परित्यज्य पादमेकं न गच्छति। भगवान कहते हैं वृंदावन परित्याग करके मैं एक कदम भी कहीं नहीं जाता हूँ। वो तो नित्य काल के लिए अभी भी है, अभी भी जुगल किशोर अभी भी यहाँ विराजमान है।
চর্মচক্ষে দেখে তারে প্রপঞ্চের সম, प्रेम नेत्र देखे तार स्वरूप प्रकाश, वृंदावनेर गोप गोपीर रास विलास। चर्म चक्षु से क्या देखते हैं? प्रपंच जैसे हैं, और प्रेम नेत्र देखे तार स्वरूप प्रकाश। अब जब इसी शरीर में साधन करके राधा रानी की कृपा अवलंबन करके जब वो प्रेम नेत्र, ये नेत्र के अंदर एक नेत्र प्रेम नेत्र खुल जाता है, तो ये देखते चिन्मय दिव्य वृंदावन देखने में समर्थ हो जाते हैं। यही वृंदावन है, गोलोकधाम जाने का जरूरत नहीं है। जो गोलोकधाम जाके वो दिव्य वृंदावन, ना ना ना, ऐसा नहीं। यही वृंदावन, यही ये चिन्मय स्वरूप यही विराजमान है। लेकिन मायाबद्ध जीव ये जान नहीं पाते हैं। ये माया ने इस तरह से आवरित करके रखे हैं दिव्य चिन्ह वृंदावन की ओर चिन्मय स्वरूप, है ना। हमारे नरोत्तम ठाकुर जब दीक्षा ग्रहण किए हैं लोकनाथ गोस्वामी से, उनका नेत्र खुल गया, प्रेम नेत्र। लोकनाथ गोस्वामी विराजमान है निधुवन निकुंजवन। कहते हैं नरोत्तम थोड़ा मिट्टी लिया, थोड़ा हाथ, थोड़ा शौचादि क्रिया के बाद थोड़ा हस्त सन्मार्जन के लिए थोड़ा सा मिट्टी चाहिए। यहाँ तो ब्रज के रज है, ये पवित्र तीर्थ है ना, तो ये लीला भूमि है, यहाँ के रस से हाथ सब करने में हमको अच्छा नहीं लगता है, तू थोड़ा बाहर से थोड़ा मिट्टी लिया। और दिव्य प्रेम नेत्र खुल गया। हाँ, हाँ, नरोत्तम ठाकुर का टोकरी लेकर निकले, देखते हैं सब हीरा मोती ये चूर्ण जैसे बिखरा हुआ है सब, चिन्ह दिव्य सब लता वृक्ष आदि सब षड्ऋतुवन दिव्य आनंद वृंदावन की वो अद्भुत छटा देख रहे हैं। कहीं मिट्टी दिख ही नहीं रहे, जैसे हीरा मोती चूर्ण डस्ट करके रखा है ना, ऐसे हीरा मोती के डस्ट चूर्ण जैसे। हाँ, चल रहे हैं टोकरी लेके, टोकरी लेके चलते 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 वृंदावन पार करके, वृंदावन की सीमा पार करके आगरा के पास जा करके मिट्टी मिली। तो वहां से एक टोकरी मिट्टी लेके आए हैं। तो जाने में एक दिन, आने में एक दिन, दो दिन लग गया। दो दिन पीछे एक टोकरी मिट्टी लेके आए हैं नरोत्तम ठाकुर। गुरुदेव कहते तू कहाँ चला गया था, मैं यहाँ बैठा हूँ तेरे इंतजार में, तू कहाँ गया था? गुरुदेव हम तो मिट्टी लाने गए। अरे पागल, मिट्टी लेने कहाँ गए? तो मिट्टी यहाँ है ही नहीं, तो मैं क्या करूं? मिट्टी है नहीं, क्या दिखता है तेरे को? कहाँ ये तो सब चिन्मय सब ऐसे हैं, हीरा मोती बिखरा हुआ, तो कहाँ से लाया? तो हम तो चले गए ब्रज सीमा पार करके, फिर हमको मिट्टी मिली तो वहां से मिट्टी लाए। तो ऐसे प्रेम नेत्र खुल जाए, यही वृंदावन में, यही वृंदावन में। ये नहीं तुमको गोलोकधाम जाना जरूर, ऐसा नहीं। जब गुरु कृपा आश्रय करके राधा रानी के चरण शरण लेकर के जो उपासना करते हैं, तो राधा रानी की कृपा से वो प्रेम नेत्र, इस नेत्र में ही वो प्रेम नेत्र खुल जाता है।
तो दिव्य स्वरूप देखने में समर्थ हो जाते हैं। खैर इसका बहुत सारे घटना है, अभी उस विषय हम नहीं चलेंगे, हम अब चलेंगे अब हमारे सनातन गोस्वामी।
में जो सेवा करते हैं प्रिया प्रीतम के वो क्या नित्य लीला में करते हैं ना अप्रकट प्रकाश में करते हैं? अंतश्चिंतित देह मतलब मंजरी स्वरूप में जो सेवा करते हैं यहाँ बैठ के जो चिंतन में जो सेवा करते हैं मानसी सेवा वो क्या नित्य
हाँ। और दिव्य वृंदावन की सेवा नित्य लीला में, भौम लीला में नहीं।
लीला में?
भौम लीला तो परिवर्तनशील है, जैसे भगवान यहाँ से चले जाते हैं मथुरा में कंस मारण आदि द्वारका में गमन, ये नित्य में नहीं है। वहाँ वृंदावन छोड़कर कुछ है ही नहीं। वहाँ ना कंस मारण है ना द्वारका में जाते हैं, वहाँ भगवान बस जुगल किशोर विराजमान है वहाँ।
मतलब नित्य लीला में राधा रानी सूर्यकुंड जा, जाती है?
वो तो, तो एक पार्ट है।
सूर्य।
सुनो, ये जो वृंदावन है ना, वहाँ तो अनुसंधान नहीं रखते हैं। वृंदावन है जैसे सब धाम छोड़ करके, जैसे बिरजा पार ब्रह्मलोक, ब्रह्मलोक वैकुंठ लोक, ये सब द्वारका मथुरा आदि पार करके दिव्य, सब दिव्य है। ए, सर्वोपरि है सहस्र दल कमल जैसे है गोलोकधाम। उसके भीतर जो कमल के भीतर एक कर्णिका है ना, ऐसे कर्णिका है। उस कर्णिका में अनंत कोठरी है, कोठरी, और एक हर कोठरी अनंत है, और एक एक कोठरी में जुगल किशोर एक एक लीला प्रकटन करते हैं, अलग अलग लीला। एक कोठरी की लीला अलग कोठरी में ऐसा नहीं, ऐसे अलग अलग है। जैसे मान लीजिए जो हरिदासी संप्रदाय जो बाकी बिहारी हरिदास संप्रदाय, उनका एक ही सखी है ललिता सखी है, और हमारे अष्ट सखी, और उनका है कुंज निकुंज भवन में लीला। हमारे निकुंज भवन नहीं, हमारे बहुतों लीला। सूर्य कुंड जाते हैं, राधा कुंड जाते हैं, वन भ्रमण करते हैं, जल केली करते हैं, आदि बहुतों लीला है। तो तो वो सत्य है ना ये सत्य है, सब सत्य। वो एक कोठरी के लीला, हमारे और एक कोठरी के लीला, ये है। तो आप अज्ञानी जैसे हम जैसे अज्ञानी क्या करते, तर्क वितर्क करते, तुम्हारा कुछ नहीं है, ये हमारा ही सब है, हम ही ठीक है, तुम भूलो है। ये है अज्ञान था, बालक जैसे, बालकपन, बालक जैसे आपस में लड़ता है ना, हम लोग ऐसे बालकपन है ना, वास्तव में ऐसा नहीं, वो भी ठीक है ये भी ठीक है, अलग अलग जो कोठरी का लीला है, अनंत कोठरी अनंत लीला।
ऐसे कहते हैं, वर्णन करते हैं। इसलिए हमारे कोठरी अलग है, ये एक कोठरी की लीला, लेकिन कोठरी माने ये नहीं, सीमित तो नहीं, ये तक दिग्दर्शन। कोठरी माने अनंत, अंतहीन, अंतहीन, अनंत, अनंत कोटि ब्रह्मांड उस कोठरी के एक कोण में धरा रहेगा, इतना विशाल अनंत विभु नित्य नवयमान, नित्य नवयमान अनंत कुंज। एक कुंज थोड़ी, एक कुंज का वर्णन करते हैं, वह एक कुंज नहीं, अनंत कुंज। आज जिस कुंज में राधा कृष्ण दोनों विहार कर रहे हैं, काल ऐसे चलते हैं सखियों को लेकर के, अलग कुंज, अलग वन शोभा, प्रकृति के अलग शोभा, लता गुल्म आदि वृक्ष लता पुष्पादि सब नित्य नवीनतम, जैसे कभी देखे नहीं ऐसे सुंदरता वनभूमि, वन प्रदेश की इतने सुंदर ऐसे सरोवर कभी नहीं देखे हैं, ऐसे निकुंज भवन कभी नहीं देखे हैं। वहाँ जुगल किशोर विराजमान हो जाएंगे, होकर के लीला विनोद करेंगे। फिर काल जो लीला करेंगे, फिर एक नई कुंज, वो भी कभी देखे नहीं है। ऐसे अनंत अनंत नित्य नवायमान नित्य नवीनतम, ये नहीं एक ही कुंज में रोज जा रहे हैं आ रहे हैं, एक ऐसे लीला नहीं, ये अनंत लीला बारिधि कल्लोल, अनंत लीला। ये तक दिग्दर्शन के लिए हमारे लीला स्मरण पद्धति, उसको साधक जिस चिंतन करके धीरे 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 राधा रानी की कृपा प्राप्त करने में समर्थ हो जाएंगे, एक पद्धति है। लेकिन ऐसा वहां ऐसा नहीं है। अनंत कुंज, अनंत अनंत अंतहीन सब लीला स्थली सब है। चलो हम आगे चलेंगे। हम लोग फिर सनातन गोस्वामी आए हैं वृंदावन में महाप्रभु के आदेश पालन करने के लिए, लेकिन मन लगता नहीं है। भैया चले गए हैं जगन्नाथपुरी, मन लगता नहीं। कुछ दिन वन भ्रमण करके घूम फिर करके ना चलो महाप्रभु के पास चलो, अच्छा नहीं लगता, चलो महाप्रभु के पास। तो चल दिए हैं जमुना के किनार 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 चलते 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 अब आए हैं बिहार में। वहाँ बहुत दिन इस तरह से बड़े कष्ट से, उस समय तो रास्ता घाट था नहीं, जंगल है, रास्ता भी था नहीं, कहीं चलने का कोई ठिकाना नहीं, ऐसा नहीं जो मानचित्र देख करके चलेंगे, ऐसा स्थिति नहीं थी उस समय। बहुत ही बैकवर्ड था उस समय समाज जीवन। चलते चलते झारखंड के रास्ते में सुने हैं महाप्रभु झारखंड के जंगल के रास्ते से गए हैं। मन हुआ हम भी चलेंगे। महाप्रभु कैसे वन प्रदेश में जैसे महाप्रभु चले हैं उस समय समस्त महाप्रभु जब चले हैं ना जंगल के भीतर से, सब हिंस्र जंतु जानवर सब महाप्रभु के साथ साथ चले, अनुगमन किए हैं, सब हिंसा भूल करके। महाप्रभु पानी लेके छिड़क रहे हैं, बोल हरे कृष्ण हरे कृष्ण, सब जंतु जानवर हरे कृष्ण हरे कर रहे हैं। हैं हरिण भालू गंडार, हस्ती, व्याघ्र आदि सब साथ चल चले हैं महाप्रभु के साथ। ये हम नहीं कह रहे हैं, जो हमारे इष्ट हम बना कर कुछ कह रहे हैं, वो ना, ये तो इतिहास कहते हैं, इतिहास ऐसे कहते हैं। तो ऐसे महाप्रभु अद्भुत लीला प्रकटन किए हैं, जहाँ समस्त जीव जगत जे पशु भी महाप्रभु के पीछे पीछे अनुगमन किए हैं हरिनाम करते करते, ऐसे कहते हैं हमारे इतिहास ऐसे कहते हैं। तो वहां से चलते चलते वो तो खाने का ठिकाना नहीं, पहनने का ठिकाना नहीं, पानी का ठिकाना नहीं, जहां तहां पानी पीना पड़ता है, जानकारी तो कुछ है नहीं, जंगल का रास्ता कभी भटक जाते हैं, कभी निद्रा, कभी अनिद्रा, कभी भिक्षा, कभी उपवास, ছেঁড়া কাঁথা ন্যাড়া মাথা মুখে কৃষ্ণ গুণগাথা পরিধানে ছেঁড়া বহির্বাস, কখনো বনের শাক অলবনে করি পাক মুখে দেন দুই এক গ্রাস, কবু কাঁদে কবু হাসে কবু প্রেমানন্দে ভাসে কবু ভিক্ষা কবু উপবাস। ऐसे स्थिति, तीव्र वैराग्य। चलते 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 यहाँ वहाँ के पानी पी करके इस तरह से शरीर में ना ये घाव हो गया, चर्म रोग हो गया। चर्म माने भयंकर चर्म रोग, यहाँ से मेवात गिर रहा है, यहाँ से मेवात गिर रहा, मुंह में मेवात, शरीर में मेवात, आप कोई रकम चलते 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 आए हैं। खबर पहुंच गया महाप्रभु के पास, सनातन आए हैं, हैं? देख करके महाप्रभु बहुत समय देखे, आहा क्या स्थिति है। महाप्रभु जाके छाती में भर लिए हैं, और उनके शरीर के जो मेवात महाप्रभु शरीर में लग गया, हैं, बहुत संकुचित हो गए। जो हम, हम आके बहुत गलत किया है, महाप्रभु कष्ट देने के लिए आए, देखो हमारे मेवात फेवात लग रहा है शरीर में, ठीक नहीं। कहते हैं प्रभु आप ऐसे कष्ट मत कीजिए, हमको स्पर्श मत कीजिए प्रभु, आप अस्पृश्य है, ऐसे ही तो नीच जाति हैं, नीच संस्कारी हैं, हैं? तो प्रभु आप ऐसे हमको स्पर्श मत कीजिए प्रभु, हमको बहुत कष्ट होता है। बोलता है सनातन तुमको देख करके जगत पवित्र होता है, तुमको स्पर्श करके हम भी अपने को पवित्र मानता हूँ। ये भगवान का एक स्वभाव। भगवान भक्त में इतने प्रेम रखते हैं जो भगवान अपने को पवित्र मानते हैं, है ना। श्रीमद् भागवत में निरपेक्षं मुनिं शांतं निर्वैर समदर्शिना अनुव्रजमहं नित्यं पुयत्रं घृणेनुभि। ऐसे जो भक्त हैं निरपेक्ष मुनि शांत निर्वैर समदर्शी, मैं उसके पीछे पीछे अनुगमन करता हूँ, उनके चरण रज लेकर के मैं अपने अंग में लेपन करता हूँ और मैं अपने को पवित्र मानता हूँ। भगवान, हम श्रीमद् भागवत कहते हैं, हम नहीं कह रहे हैं। तो ये भगवान का स्वभाव है, भगवान का ये स्वभाव है।
तो फिर भी सनातन गोस्वामी बहुत दुखी हो गए, जो हम भूल किए हैं, नहीं आना चाहिए था, यहाँ आकर के ये प्रभु इस तरह से हमको स्पर्श करते हैं, ये तो ठीक नहीं। तो जहाँ हरिदास ठाकुर रहते वहीं एक जगह निर्वाचन करके उनको दिए हैं, जो यहीं विराजमान हो जाओ। और सनातन गोस्वामी कभी जगन्नाथ दर्शन करने गए नहीं, क्यों? ऐसे उनके मन की भावना जो हम निश्चय भी हैं, मुसलमान के घर में मुसलमान के साथ रहे, हमारे आचरण भी ऐसे ही हैं, बहुत भ्रष्टाचारी है, तो हम ये वैष्णव के स्पर्श के अयोग्य हैं। और मंदिर जाएंगे हम, वैष्णव का स्पर्श हो जाएगा, पुजारी का स्पर्श हो जाएगा, तो ये अपराध हो जाएगा हमारे लिए। हम वही मंदिर में घुसने के लिए हमारे कोई योग्यता है नहीं, अनधिकारी है हम, हम बहुत नीच है। देखिए दीनता ना, ये है भक्त के लिए एक अलंकार। जहाँ दीनता है वहाँ भक्ति है, जहाँ भक्ति है वहाँ दीनता है। ये एक दूसरे के परिपूरक है। भक्ति है तो दीनता है, दीनता है तो भक्ति है। और दीनता ही साधन साध्य नहीं है, साधन करके तुम दीनहीन हो जाओगे। ये तो भक्ति देवी जिस हृदय में अनुप्रविष्ट हो जाते हैं तो भक्ति देवी की कृपा से सिर्फ वो विनम्रता आ सकती है। वो देखते हैं जगत में सब योग्य, सिर्फ हम ही अयोग्य है। सब में गुण देखते हैं, अपना दोष देखते हैं। हर समय अपने दोषानुसंधान और दूसरा का गुणानुसंधान। हम में ये अवगुण, हम में ये अवगुण, अरे हम में तो ये कमी, अरे इनमें तो बहुत सारे गुण है, अरे ये तो हमसे अच्छा है, अरे ये कुत्ता भी तो हमसे अच्छा है, इसमें ये गुण देखो, ये गुणानुसंधान। कल ही एक जन हमसे फोन करके रो रहे थे बड़े, बहुत अच्छी स्थिति है। क्या रोने की क्या मामला? बाबा आपका आश्रम में जाते हैं, देखते हैं उनमें इतना गुण है, उनमें इतना गुण है, हम में कोई गुण नहीं, बोल के फुट फुट करके रोना शुरू कर दिया। पवन भैया कितना सुंदर दिखते हैं, वो भी कितना सुंदर यह है, पारस भैया अरे वो भी तो देखते हैं, अरे कितना आपकी सेवा करते हैं, हम कोई काम कर, और क्या रोना फुट फुट कर और सबका गुण वर्णन कर रहे हैं, वो अच्छा है, वो हमसे अच्छा है, देखो बाबा उनमें इतना गुण, आप उनकी उनके प्रति आपने कितनी कृपा, राम बाबा के ऊपर आपने कितनी कृपा, और हम इतने नालायक है, ऐसे ऐसे रोना शुरू किए हैं। हम तो सुनते रह गए। हम बोले देखो ये भक्ति देवी की कृपा जब होती है तभी जाके ऐसे दृष्टि होती है। सब में गुणानुसंधान, सब हमसे श्रेष्ठ है, हम में कमी है। ये कमियां जब तक साधक नहीं देखते हैं तब तक जान लेना तुम अभी भक्ति देवी की कृपा प्राप्त करने में तुम में वो सामर्थ्य है नहीं, तुम में बहुत कमी है, है ना।
तो ऐसे दीनता, ये दीनता स्वाभाविक ही। जैसे पानी पर्वत से पानी बह करके बरसात के पानी जम जाती है कहाँ? जहाँ गड्ढा है, गड्ढा। ऐसे ही दीनता एक ऐसे गड्ढा हृदय में आकर के भक्ति देवी, भक्ति देवी की कृपा वहां जाके रुक जाती है। दीनता। मौसम कौन कुटिल खल कामी, चाहे तन दियो ताहे विश्रायो, ऐसा निमक हरामी। सूरदास जी के पद। मौसम पतित नाई त्रिभुवन देखो चाई, नरोत्तम पावन नाम धरो। नरोत्तम ठाकुर गा रहे हैं। हम लोग उनके कितना घमंडी, हम साधु हैं, हम वैष्णव हैं, हम ऐसे हैं, हम गुरु हैं, गुणानुसंधान करते हैं, देखते हैं सबका दोष, ये तो ऐसा है, वो तो ऐसा है, वो तो ऐसा है। भक्ति देवी की कृपा है नहीं, इसीलिए ऐसे मानसिकता। जब कृपा होगी तब हम भी देखेंगे, हम भी सबका गुणानुसंधान करेंगे। इसके पास से वंचित है, इसलिए अभी मानसिकता ऐसे है नहीं। अभी को किसको कहूँ, किसको सुनाऊं मेरी दुखरा। भक्ति देवी कृपा है नहीं, इसलिए घमंड है, अहंकार है, मैं साधु हूँ, ये अभिमान। सम्मान में प्रसन्न होते हैं, अपमान में खिन्न हो जाते हैं। अच्छा चलो, फिर इस तरह से वहाँ सनातन गोस्वामी मंदिर जाते नहीं, मंदिर के चूड़ा दर्शन करते हैं, प्रणाम करते हैं, समुद्र में स्नान करके आते हैं और सनातन गोस्वामी के लिए प्रसाद भेज देते हैं महाप्रभु भक्तों के द्वारा। और प्रतिदिन आते हैं, वो तो कहीं जाते नहीं, और आके पहले सनातन गोस्वामी छाती में भर लेते। और ये बड़ा अपसंद, सनातन गोस्वामी का बड़ा अपसंद, एकदम चाहते नहीं महाप्रभु हमको स्पर्श करे। तो शरीर में ये सब चर्म रोग हो गया ना, छूत बीमारी ना जाने महाप्रभु को हो जाएगा। भाई महाप्रभु प्रभु आप हमको स्पर्श मत कीजिए, मानने के लिए तैयार नहीं, आके पहले एकदम छाती में, और वो देखते हैं जब ममत फवत ये सब लग जाता है शरीर में। बोलते हैं सनातन हमको अच्छा लगता है, तुम्हारे शरीर से ना चतुष्श्रम का गंध गंध आता है, सुगंध आता है एक, हमको बड़ा अच्छा लगता है। सनातन गोस्वामी देखते हैं भाई अच्छा नहीं, अब हमको इस पृथ्वी में रहने लायक नहीं है हम, ना भक्ति है ना भजन है। जगन्नाथपुरी आए हैं, सबकी कृपा प्राप्त करेंगे, हम स्पर्श करने के लायक नहीं, शरीर में ऐसा कुष्ठ कोरी रोग हो गया जैसे।
तो ना भक्ति ना भजन, और बीच में से शुद्ध बीमारी ऐसे ना जाने किसका कौन बीमारी हमारे स्पर्श से हो जाए। और महाप्रभु आकर के रोज रोज हमको छाती में भर लेते हैं। तो मन में सोचे हैं कि शरीर त्याग देंगे, बहुत पापी, बहुत भूल भ्रांति, बहुत अन्याय किए हैं, हुसैन शाह के साथ जाकर लड़ाई भी किए हैं, कितना हत्या किए हैं, कितना कुछ किए हैं, लड़ाई करना पड़ता लड़ाई में, रणभूमि में। आप ये शरीर त्यागना ही उचित है, ये शरीर आप धारण करने लायक नहीं है, ये कोई काम में आएगा नहीं। हम बहुत पापी हैं, वो पाप का साजा भोग रहे हैं। देखिए कैसे है, ये सबको भोगना पड़ता है। ये हम लोग तो छोटी सी बात पर भी किस तरह से दुखी हो जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं, ऐसे महाप्रभु के पार्षद इन लोग भी देखो किस तरह से दिखाते हैं जो ये प्रारब्ध हो, ये सहन करना पड़ता है। साधक जीवन में भी ऐसे सुख दुख हर्ष विषाद ये परिस्थिति ये आती है, लेकिन उसमें प्रभु की कृपा जान करके, उसमें प्रभु के कोई मंगल है जान करके शांत रहना चाहिए। हाँ। तो क्या करेंगे भाई, शरीर को हम त्यागेंगे, अब हम रहेंगे नहीं पृथ्वी पे, हमारा साजा ये शरीर में रहने लायक नहीं है, अब इसको त्याग करना उचित है। तो क्या करेंगे? नहीं, जगन्नाथ के रथ निकल, रथ यात्रा होने वाला है, तो रथ के पहिया के नीचे हम शरीर त्याग देंगे। रथ जब खींचेगा बट पहिया के नीचे आ जाएँगे, बस ये अच्छा हमारे लिए ठीक है। तो दो एक दिन पीछे ही रथ यात्रा समय आ गया है। सनातन से निश्चय कर लिया जो महाप्रभु रहेंगे, कीर्तन करेंगे और हम चलेंगे और सबके साथ रह करके महाप्रभु के सामने, जगन्नाथ के सामने रथ के पहिया के नीचे शरीर त्यागेंगे। ये उत्तम, हमारे लिए उत्तम है, ऐसा निश्चय कर लिया। महाप्रभु जान गया। महाप्रभु बोला है सनातन, ए जगदानंद, जगदानंद है महाप्रभु का परम प्रिय पार्षद है जगदानंद, सत्य मामा के अवतार। हाँ, जगदानंद, जगदानंद स्वरूप, ये देखो, ये सनातन देखो, इसका कर्म देखो, ये सहन किया जाए, बताओ सहन करने लायक है इसके व्यवहार। ये दूसरे का संपत्ति ये नष्ट करना चाहता है, बोलो कैसे सहन करेंगे? दूसरे का संपत्ति नष्ट, सनातन गोस्वामी तो एकदम चकित हो गया, भाई हमने किसका संपत्ति लिया और किसका संपत्ति नष्ट कर, करने के लिए तैयार है। बोलते इसको मना कर दो। बोलो दूसरे का गच्छित धन अगर तुम्हारे पास कोई कोई वस्तु रख दिया जाए और उसको तुम नष्ट करते हो तो जो रखा है उसका कष्ट होगा ना।
तो ये दूसरे का गच्छित धन ये नष्ट करना चाहता है। बताओ, ये कुछ सहन होता है? बताओ, ये ऐसे बुद्धि है? सनातन गोस्वामी तो ऐसे ही दुखी है। आप तो ये बात सुन करके जैसे मर गया, समझ भी आ नहीं रहा है क्या कहना चाहते, क्या हमने किसका धन नष्ट किया प्रभु, हमने किसका धन नष्ट किया प्रभु? तुम धन नष्ट नहीं किया, करना नहीं चाहते हो। ये शरीर किसका है? तुम्हारा शरीर है। ये शरीर किसका है बताओ? तुमने इस शरीर को समर्पण किया है कि नहीं किया है? हमको समर्पण किया है, है? जब हमको समर्पण किया, शरीर तुम्हारा नहीं है, हमारा है, तुम हमको दे दिया, तो हमारे दिया हुआ वस्तु ये शरीर को तुम नष्ट करना चाहते हो, जगन्नाथ के रथ के पहिया के नीचे शरीर त्यागना चाहते हो, तुमको लज्जा नहीं आता है? हा? तुम इस तरह से पर है दूसरा का धन तुम समर्पण कर दिया, अब हमारा धन है, वो हमारी वस्तु है, तुम हमारी वस्तु कैसे नष्ट करोगे? हा? ये शरीर तुम्हारा नहीं है, हमारा है। और ऐसे शब्द सुन करके तो एकदम पिघल गया। जब महाप्रभु हमारे सारा गंदा शरीर को कहते हैं ये तुम्हारा नहीं मेरा है, फुट फुट करके रोना शुरू कर दिया महाप्रभु के करुणा देख करके। प्रभु मैं क्या करूं, मेरा जीने का कोई और कोई उपाय नहीं है, कोई अवलंबन है नहीं, हमारे सामने कोई रास्ता दिखता नहीं है, हमारे कल्याण के लिए मैं और कोई मार्ग दिख नहीं रहा है, हमारे सामने सब अंधकार दिख रहा है, हम इतना पापी है, इतना नीच है, अस्पृश्य है। तो महाप्रभु जा करके झट छाती में भर लिया। भर लिया जब देखते देखते कहाँ वो चर्म रोग कुछ एकदम सुंदर, जैसे कभी कोई चर्म रोग था ही नहीं, एकदम सुंदर स्वच्छ निर्मल शरीर एकदम पहले से और और उज्जवल हो गया। सब देख रहे हैं महाप्रभु की कृपा, स्पर्श मात्र से एकदम उज्जवल हो गया। तब बहुत प्रसन्न हो गया। प्रसन्न, अब महाप्रभु भी बहुत प्रसन्न है। एक दिन महाप्रभु टोटा गोपीनाथ में विराजमान है और सनातन गोस्वामी का निमंत्रण किए, जो सनातन गोस्वामी को बुलाओ एक बार, सनातन को एक बार हमसे मिले दोपहर के समय, ग्रीष्म मौसम। तो सनातन गोस्वामी क्या किया है, समुद्र मार्ग, समुद्र के किनार किनार वो बालू का है ना, वहां से सीधा गए हैं टोटा गोपीनाथ। और इतना तप्त बालू का, गर्मी के समय ऐसे गर्म हो जाता है ना रेती, पाँव में फफोला पड़ गया। और सीधा रास्ता है लेकिन वो रास्ते से आए नहीं। महाप्रभु बुलाए हैं तो आए हैं। महाप्रभु जानते हैं जो समुद्र के रास्ते से आए हैं। सनातन तुम कहाँ से आए हो? तो प्रभु हम तो समुद्र मार्ग से आए हैं, बालू का। अरे इतना तप्त बालू का, इसके ऊपर से तुम कैसे आए हो? कष्ट नहीं हुआ? देखिए देखिए तुम्हारा देखते हैं पाँव में फफोला पड़ गया। बोले ऐसा क्यों किया तुमने? तुमने बड़ी रास्ते पक्की सड़क से क्यों नहीं आए? बोले प्रभु हम आएँगे, हम तो ऐसे ही नीच हैं, पापी हैं, अस्पृश्य हैं, अगर हमारा स्पर्श किसी का हो जाए तो वो अपवित्र हो जाएगा। कोई पुजारी पुजारी साधु साधु वैष्णव चलते हैं, हमारा स्पर्श हो गया तो फिर तक तो अनर्थ हो जाएगा, इसीलिए हम इस मार्ग से आए, यहाँ कोई है नहीं। ऐसे दीनता, हाँ, ऐसी दीनता महाप्रभु के पार्षद ऐसे दीनता के प्रतिमूर्ति है। लेकिन हम जैसे साधु तो घमंड के प्रतिमूर्ति, अहंकार। हम साधु हैं, हम वैष्णव हैं, हम भजननंदी हैं, हम त्यागी हैं, एक से एक अभिमान, सब झूठा। फिर आए इस तरह से, कितना दिन रहे? छह महीना रहे ना, हाँ? छह महीना तक रहे शायद, हाँ? छह महीना तक महाप्रभु के पास रहे। आ, रह करके महाप्रभु कहे हैं बहुत दिन हो गया, आप तुम्हारे जो कृतकर्म है, जिस कर्म के लिए तुम आए हो इस संसार में, तुम तो संसार भोगने के लिए नहीं आए हो, आ, तुम तो जानते नहीं हो तुम कौन हो, क्या करना है तुम्हें, आ, तुम्हारे द्वारा बहुत सारे कर्म करना है, आ, लुप्त तीर्थ उद्धार, वैराग्य शिक्षण, शिक्षा देना और शास्त्र प्रणयन, वैष्णव अभिधान, ये सब तुमको रचना करना है, हैं? तुम जाओ वृंदावन में जा करके तुम इस तरह से ग्रंथ प्रणयन करो, लुप्त तीर्थ उद्धार करो और सबको शिक्षा प्रदर्शन करो। हाँ, हाँ। जब कोई वैष्णव आएगा तो उनको पालन पोषण करना। हाँ, कथा करूंगा दारी मोर कांगाल भक्तगण वृंदावन आसिले तारे करिह पालन, ये शब्द है चैतन्य चरित्र में। कथा करूंगा धारी मोर कांगाल भक्तगण, ऐसे भक्त जब आएँगे वृंदावन में, हैं, तुम उनको पालन करना। पालन माने कैसे पालन? पालन माने उनको उपदेश के द्वारा, कृपा के द्वारा उनके आत्मा को जो है उसको पोषण पालन करना है। पालन माने शरीर का पालन नहीं, जैसे वो स्वरूप प्राप्ति के लिए, राधा रानी के वो निकुंज सेवा प्राप्ति के लिए जो भी कमी है वो कमी मिटाने के लिए जो कृपा है, कृपा शक्ति, यह है पालन। आत्मा को शोधन करने के लिए कृपा शक्ति के द्वारा ये पालन कहते हैं। पालन माने ये नहीं हमारे अपने पास रखकर खिलाना पिलाना, ये पालन नहीं है। कथा करूंगा धरी मोर कांगाल वैष्णव भक्तगण वृंदावन आसिले तारे करी हो पालन, है ना, है ना। ये जो हमारे ये सिद्ध बाबा थे कृष्णदास बाबा, कृष्णदास बाबा।
ऐसे तीव्र साधना कर रहे थे, हैं। तो एक बार ललिता सखी और सनातन गोस्वामी, कृष्ण तो अभी का बात है, सौ साल पहले की बात है। राधा रानी ललिता सखी और सनातन गोस्वामी आए हैं, आकर के आशीर्वाद साक्षात जी कृष्णदास ठीक है ना, माधुकरी जाते हो तो माधुकरी मिलता है तो चिंता नहीं करना, भजन करना, ऐसा करके आशीर्वाद करके गए हैं। अभी का घटना है। अभी भी एक जन है यहाँ, अभी संकेत में है एक साधु, ये तो अभी वर्तमान है, उनको भी सनातन गोस्वामी की कृपा की है साक्षात। ये डोमन वन में रहते थे, हाँ। तो अभी भी वो कृपा करते हैं, ऐसे नहीं, ए, देखने में आया ऐसा ना। तो इस तरह से महाप्रभु ने अब कह रहे हैं तुम अब वृंदावन में जाओ, वृंदावन में है कहेंगे, पीछे बोलेंगे,
को, कौन से बाबा?
पीछे बोलेंगे,
पीछे बोलेंगे, सब बोला तो नहीं जाता है।
<laughs> तो महाप्रभु फिर चाहते नहीं है जो सनातन चले जाएं, लेकिन सनातन गोस्वामी भी वो चाहते नहीं है जो महाप्रभु के चरण कमल छोड़ करके कहीं जाएं, क्यों? वृंदावन तो उनके चरण कमल में ही तो वृंदावन विराजमान है, वहीं पर तो सब कुछ है। फिर भी महाप्रभु आदेश किए हैं, आप सनातन गोस्वामी बड़े दुखी होकर के अश्रु प्रवाह के द्वारा अपने को अभिषिक्त करते हुए जा रहे हैं वृंदावन के ओर। बार बार लौट लौट के पीछे मुड़ मुड़ के देख रहे हैं महाप्रभु के वो चिन्मय दिव्य आनंद स्वरूप को देख रहे हैं। इस तरह से आप सनातन गोस्वामी वृंदावन के ओर चलेंगे। आज रात हो गया ना, साढ़े दस बज गया, आज नहीं चलेंगे, कल चलेंगे सनातन गोस्वामी वृंदावन के ओर। हम लोग फिर उनके साथ चलेंगे वृंदावन। देखते हैं आप क्या लीला करते हैं, है ना। आज यही विश्राम रात हो गया ना, आज रात को नहीं चलेंगे, कल चलेंगे। जय जय श्री राधे श्याम, निताई गौर हरि बोल।